अधरम मधुरम वदरम मधुरम नयनम मधुरम असितम मधुरम रिजयम मधुरम गमलम मधुरम मधुरम दिपते रखिलम मधुरम मदूरा दिपसे रखे लग मदूरा वसनम मदूरं चरीटम मदूरं वसनम मदूरं वलितम मदूरं चरीटम मदूरं प्रमीतम मदूरं मदूरा दिपते रखे लग मदूरं मदुरा दिस्पते रखिलं मदुरू वे नूर मदुरू रहे नूर मदुरू वे नूर मदुरं रहे नूर मदुरू मदुर्य रहे नूरू मदुरू वे नूर दिस्पते हैं हम शांति किसी एक पार्टी में एक व्यक्ति एक बुड़े से व्यक्ति को देखता है और उसके पास जाकर कहता है कि आपने मुझे पैचाना वो बुड़ा व्यक्ति कहता है नहीं अब कौन हो वो कहता है मैं आपका स्टुडेंट हूँ आपका विध्यारती हूँ कि आपको याद है मैं आपकी कक्षा में था वो गुड़ा वेक्ति कहता है मुझे तो कुछ भी याद नहीं आप कौन हो वो कहता है तीसरी चवती कक्षा में जब मैं था तब आप हमको पढ़ाया करते थे तो वो टीचर कहता है अच्छा वो व्यक्ति कहता है कि आपको याद है कि मैंने गड़ी चोरी की थी वो टीचर कहता है नहीं मुझे तो कुछ भी याद नहीं कौन सी गड़ी वो व्यक्ति कहता है मैं आपको बताता हूँ एक बार जब आप स्कूल में पढ़ा रहे थे और एक क्लास का विध्यार थी बहुत सुन्दर घड़ी लेकर आया और मुझे वो घड़ी चाहिए थी और इसलिए मैंने उसकी वो घड़ी चुरा ली और जब मैंने वो घड़ी चुराई तो वो लड़का रोते रोते आपके पास आया और फिर आपने सबसे पूछा कि किसने घड़ी ली है तो सब चुपचाप थे फिर आपने कहा था कि मैं सबकी तलाशी लूँगा और सबको दिवार की तरफ खड़ा किया और आपने सबके जेब तलाश किये और जब आपने मेरी जेब में हाट डाला था और वो जड़ी घड़ी आपको मिली आपने कुछ नहीं कहा था चुपचाप आपने वो घड़ी निकाल ली और बाद में उस लड़के को वो घड़ी दे दी बिना ये बताये कि ये घड़ी किसकी जेब में से मिली मैं तो इतना डर गया था कि आज सब के सामने मेरी बदनामी हो जाएगी सब लोग मुझे चोर कहेंगे सब लोग मुझे जूटा कहेंगे यदि आपने वो बात कह दी होती और ये कलंक मेरे जीवन भर मेरे साथ चलता पर आपने चुपचाप मेरे जेब से घड़ी निकाली और बाद में उस लड़के को दे दी इसलिए मुझे आप अब तक याद हो इसलिए मैं आपको भूला नहीं हूँ वो शिक्षक, वो टीचर, वो बुदर्ग वेक्ति कहता है मुझे ये याद नहीं है कि मैंने किसके जेब से घड़ी निकाली थी क्योंकि मैंने अपनी आँखे बंद कर रखी थी जब मैं हरे के जेब की तलाशी ले रहा था तो वो वेक्ति अपने बुदर्ग टीचर की ये बात सुनकर दंग रह जाता है सोचता है ये कैसी मैचुरिटी है कि इनोंने मेरी गलती को केबल छेबाया ने इनको खुद भी नहीं पता कि वो किस ने किया था बाबा कहते हैं तुम्हारा सुभाव दिरे दिरे कैसा हो जाए परिपको हो जाए तुम्हारा सुभाव तुम्हारी चदन तुम्हारी नेचर कैसी हो जाए धिरे धिरे उसमें मैचुरिटी आने लगे और जब अध्यात्मिक पुर्शार्थ करते करते अध्यात्मिक पत्ध में इस रुहानी रह में व्यक्ति इस तरह की मैचुरिटी तक पहुचता है तब उसमें एक गुन प्रगट होता है और वो गुन है स्वीटनेस और वो गुन है मधूरता अव्यक्त मुर्लियों में बाबा ने कहा है मदूबन निवासियों से मुलाकात की ये मधूरता का गुन किसका नाम बाला करेगा मदूसूदन का नाम बाला करेगा 85 की अव्यक्त वानी है क्रिसमस की क्रिसमस अर्थात किश्मिश डे और किश्मिश अर्थात मदूरता का दिन मदूरता वह विशिष्टा है जिस से कैसी भी भूमी हो उसमें क्या होगा बंजर भूमी हो कठोर भूमी हो वो बीच बोया जा सकता है इसलिए इस जीवन का लक्ष है सोला कलाओ से संपन बनना संपूर्ण बनना और इसलिए भक्ती मार्ग में श्री कृष्ण को क्या कहा गया है मदुरा दिपते रखिलम मदुरम हे मदुरता के इश हे मदुरता के देवता हे मदुरता के स्वामी तेरी हर बात, तेरी हर चीज, तेरा सब कुछ, कैसा है, मधुर, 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 जैसे गीत में सुना, ये गीत लिखाता वरलबाचार्य ने, ब्रह्मा बाबा भी कौन से, वरलबाचार्य के फॉलोवर थे, पुष्टी मार्क जिसको कहते, अद्वैत, शुद्ध अद्वैत और शंग वरलबाचार्य इस सुरिष्टी चक्र में एक ऐसे विक्तितव हुए है, कभी कभी ऐसा लगता है, ब्रह्मा वाबा का एक जन्म शायद वरलबाचार्य का था, ये जो ब्रह्मा ही होगा, क्योंकि ब्रह्मा ये वर्लबाचार्य द्वैत्व वाद, या फिर तो घर ग्रहस्ते में रहते हुए भक्ती भाव से केवल एक ही की भक्ती की कृष्ण की कृष्ण को ही देखना कृष्ण की ही भक्ती कृष्ण का ही बाल रूप कृष्ण का ही सका रूप हर तरह से केवल कृष्ण कृष्ण में ही जीवन था वैसे तेलगू परिवार से थे पर जनम काशी में हुआ पर वो समय वो था जब मुसल्मानों का आकरांतकारी रूप था भारत पर कन्वर्शन्स चल रहते फोर्सफुल बदल रहते मुसल्मान हिंदुओं को तब कहीं जाकर उस समय उनका जनम हुआ इसलिए उनके पिता जो थे वो अकाशी से उनको चुपचाप लेके गए उदर बिहार चंपारन और वहां उनका जनम हुआ और एक महत्वपूर्ण बाद जुड़ी हुई है कि उनके जो बहुत पूर्वज थे दादा पर दादा उनको ऐसा साक्षातकार हुआ था कृष्ण का कि जब तुम्हारा वंश तब मैं तुम्हारे कुल में जनम लूँगा और ये जो इनके पिता होते लक्षमन भट इनोंने साओ यग्यपूरे कर लिये थे इनके आने तक पूरी वंश में और तब उसकी मां को साक्षातकार हुआ था मतलब बलबाचार्य की कि मैं आ रहा हूँ ऐसा श्री कृष्ण ने कहा और बताया गया है कि आते ही क्योंकि वो ट्रेवल किया हूँ लोगों ने क्योंकि मुसल्मानों के डर से वहां से पंधरावी, सोलावी शताबदी भारत में और अरंगजेब और ये सब लोग जब चल रहा था सब कुछ, कनवर्शन्स तब वहां से निकले तो वो जो बच्चा जनम हुआ दो मैने पहले ही हो गया, साथवे मैने में, प्रिमैची और बेबी जनमने के बाद उसने कुछ आवाज नहीं की, लोगों को लखा मर गया, वो मा ने एक ज़ाड के नीचे जाके रख दिया, और फिर उसको वो स्वपना आया, कि मैं आया हूँ, और वो जाकर देखती है, तो वो जो ज़ाड है, वहां वो बच्चा है, रो रहा है, और एक जनी से गुजरती और बच्चे को लेती है, उसको कुछ नहीं होता है, ऐसी कहानी है, कितनी तत्य है, क्या है, पता नहीं, परंतु ये वो छोटा सा बालक, साथ साल की उमर में शास्त्र पढ़ने चालू किये, और एक दो साल में पूरा पारंगत हो गया, ग्यारा साल की उम इतना कुषागरती व्रबुद्धी, छोटा सा बालक, कृष्ण देवराय, विजयनकर सामराज्य में जो डिबेट हुई थी, इसने साब को हरा दिया था, इतना बक्षिश मिला था, इतना पर इसने सब पाढ़ दिया था, बीस साल तक भारत की यात्रा की, अलग-अलग यह जिसको अलग-अलग जगा पर भागवत पर, तो ऐसी यह महानात्माद्वारा रचित, जो गीत अभी हमने सुना, वो है, जिसमें श्री कृष्ण की महिमा है, जिसे सोला कला संपूर्न कहा गया है, और वो ही हमें भी बनना है, अधरम मधुरम, हे कृष्ण हे गोविन, तुमारे अधर, होट, कैसे है, मधुर, वदनम मधुरम, तुमारा चेहरा, कैसा है, मधुर, नयनम मधुरम, तुमारे नयन कैसे है, मधुर, हसितम मधुरम, तुमारा हसना कैसा है, मधुर, रिधयम मधुरम, तुमारा रिधय कैसा है, मधुर, गमनम मधुरम, तुमारा गम गूमना, चलना, फिरना, तो होट मदवन निवासी अर्थाद, जिनके मुख से क्या निकले, मीठे बोल, अव्यक्टवानी है, बाबा की, जिसमें कई बार बाबा ने कहा है, मदुबन से मुलाकात 9-11-69 मदुबन के निवासियों के दो विशेशता है कौन कौन सी मदु अर्थात मदुर था वन अर्थात वहराग्य तो तुम्हारे बोल भी कैसे है मदुर तो मदुर होट अर्थात उन में से क्या निकला हो मदुर रस टपक रहा है उसमें से सहद टपक रहा है पर कोई-कोई है जहां से विश भी टपक रहा है तो सबसे पहले ब्राह्मन जीवन की सबसे बड़ी धारना बाबा ने कहा मदुर था है जहां देखो वा मदुर था ही 18 जन्वरी 1917 की अव्यक्त वमारे लिए जिसमें बाबा ने कहा देखो कितना बड़ी संगटन है देखो कितना बड़ा परिवार है बेहत का परिवार आया हुआ है यहां भी आये है वो भी आया है फलाना भी आया है फलानी भी आये कैसा बेहत का परिवार है यहां पर जहां देखो वहां मदूरता है तो होट अर्थात मुक से निकलने वाले शब्द कैसे हो मदूर चेहरा मदूर अर्थात चेहरे पर क्या हो उदासी नहीं दुख नहीं अरे तुमको मिला कौन है कल की वाणी में है तुम कैसे अमुल्ले रतन हो कैसे रतन हो सारे दुनिया के रतन सारे दुनिया के खजाना एक तरफ और तुम एक तरफ तुमारा पलड़ा भारी है तुम ऐसे अभिनाशी रतन हो तुम ऐसे अमुल्ले रतन हो तो तुमारे मुक में उदासी तुमारे मुक पर उदासी अवसाद, गम, गमगीन चहरा, दुखी चहरा, चिन्तित चहरा नहीं हो सकता तो तुम्हारा मुख भी मधूर तीसरा तुम्हारे नैन मधूर क्यों नैन मधूर है? क्योंकि ये नैन क्या देखते है? आतमा को देखते है हमने कल की क्लास में परसो की क्लास में चिंतन किया था भाई किसी बहन को देखे तो क्या देखे रूप देखे उसके वो जोती है परमधाम की वो आत्मा भाई है वो बहन है वो सत्युक की देवी है वो मंदिर की देवी है वो ब्रह्मा कुमारी है वो मा है वो फरिष्टा है एक बहन एक भाई को देखे तो क्या देखे परमधाम की जोती है सच्चा भाई है मेरा भाई है आत्मिक भाई है लोकिक भाई आत्मिक भाई और परमधाम की जोती क्या देखे सत्यू का देव है मंदिर का देव है या तो बाल ब्रह्मचारी है ब्रह्मा कुमार है जो कितनी कुमारियों के कितनी साथ सो ब्रामनों के समान है या तो पूरवज है या तो फरिष्टा है यही रूप देखे यही स्वरूप देखे तो तुम्हारे नैन कैसे है विनोद भाई तुम्हारे नैन मधूर क्योंकि नैनों में बाप समाया हुआ है क्योंकि नैनों में उसकी याद समाई हुई है कल की अवयक्तवानィ पार्टियों से मुलकात पार्टी नम्बर वन आंखों में क्या है बो गमनम मधूरम गमनम तुमारा घुमना, फिरना कैसा है मदुरम मदुरता का घुमना है क्योंकि की सवस्ताओं में चाल कौन सी है फरिष्टों की चाल है देहभान वाली देहत्म भान वाली चाल नहीं देहभोद वाली चाल नहीं है तुम्हारा चलना फिरना घुमना कैसा है मदुर तुम जो बोलते हो शब्द कैसे है? वचन तुम्हारे शब्द कैसे है? मधूर है किसी को हट करने वाले, दुख देने वाले गिराने वाले निरुट साहित करने वाले मारने वाले, घायल करने वाले आहत करने वाले, नहो तुम्हारे वचन कैसे है? मधूरम चरितम मधूरम तुम्हारा चरित्र कैसा है मधूर आज की मुरली में है मीठे बच्चे सबसे बड़ा श्रिंगार कौन सा है पवित्रता ही सबसे बड़ा श्रिंगार है पवित्रधाम कल की अव्यक्तवानी पवित्रधाम परमात्मा की द्रिष्टी परमात्मा की स्रिष्टी तुम पर पड़ी है तो क्या हो गया? तुमको याद आई है पवित्रता की वचनम मदुरम चरितम मदुरम तुम्हारा चरित्र कैसा है? मदूर, क्यों मदूर है? क्योंकि उसमें purity है जहां purity है वही मदूरता है संसार में कितने भी बड़े-बड़े personality is व्यक्तित्व हो परन्तु वहाँ purity नहीं है इसलिए चरित्र भी नहीं है एक है character एक है personality एक है character तोनों में क्या आँतर है? एक है personality व्यक्तित्व एक है चरित्र चरित्र और व्यप्तित्व में क्या अंतर है इब्राहम लिंकन ने कहा है परस्नालिटी छाया है और चरित्र जाड़ है परस्नालिटी तो केवल छाया है Character is the tree, personality is mere a shadow उसका केवल एक परचाई है बस Personality बहुत अच्छे अच्छे परस्नालिटी वरी लोग है Courses है संसार में, Personality Development Course वहाँ जाओ तो Communication Skills सिखाएंगे भाशन कैसे देना, भाशन की कला बोलने की कला, Relationships की कला हाथ कैसे मिलाना, ऐसे मिलाना, ऐसे मिलाना Soft Skills, दस प्रकार की Soft Skills वो सब कुछ सिखाए जाता है वो सिखाए जाता है, पर भागवान Personality बनाने नहीं आया है भागवान किसलिए आया है Character, सुधार नहीं आया है हाँ, अगर Personality बनाने आया है तो रुहानी Personality बनाने आया है वचनम मदुरम चरितम मदुरम वसनम मदुरम वलीतम मदुरम तुम्हारा वसन, तुम्हारे जो वस्त्र है वसनम मदुरम कैसे है तुम्हारे मस्त्र? पवित्र तो हमारे वस्त्र भी कैसे होने चाहिए? पवित्रता से लब्रेज, युक्त, पवित्रसा से भरपूर ऐसे वस्त्र ना हो जो किसी को हमारे पीछे दिवाना ही बना दे वसनम मदूरम, वलीतम मदूरम, वलीत अर्थात पुश्चर, भाव भंगी मा तुम्हारा ये तिर्चा खड़ा होना भी मदूर है कृष्चर के लिए कह रहे है वल्लवाचारिय, सब कुछ तुम्हारा मदूर है ये भक्त की भावना कितनी डूब गई है आत्मा उसके प्यार में इश्ट के प्यार में इतनी डूब गई है कि उसको सब कुछ मदूरी मदूर लगता है जब वल्लवाजार्य की उमर 52 हो गई थी उन्होंने सोचा अब बस हो गया जीवन के अंतिम साथ दिन सबसे अपने आपको अलग कर लिया और निरंतर कृष्णयाद कृष्ण विरह, कृष्ण प्रेम कृष्ण पीडा में जलते रहे और उसी अवस्था में याद में, कृष्ण की याद में शरीर छोड़ा लास्ट साथ दिन वसनम मधूरम अर्थात तुमारे कपड़े भी कैसे है? मधूर, अर्थात प्योर ऐसे कपड़े ना हो? तरक भड़क वाले माया भी, विकारी यहां का डांस कैसा है? अव्यक्त मुर्ली डेंजर डांस मुर्ली थी ना? डेंजर डांस परसो की मुर्ली यह चोला कैसा है तुमारा? आसुरी यह दुनिया भी आसुरी है तुमारा चोला भी आसुरी है शरीर कहां पड़ा हुआ है? वैश्यले में विशेवैतर नी नदी में पड़ा हुआ है कि अगर श्रीमत तो तो रसातल में चले जाएंगे तो वसनम मदूरम तुमारे वस्त्र कैसे हो? मदूर वलितम मदूरम तुमारा खड़े रहना भाव भंकी मा पोश्चर कैसी हो? मदूर चलितम मदूरम तुम जब चलते हो मदूर जब तुम ब्रह्मन करते हो वो भी मदूर मदूरा दिपते रखिलम मदूरम वेनूर मदूरा रेनूर मदूरह पाणी मदूरह पादो मदूरो नृत्यम मदूरम सक्यम मदूरम मदूरा दिपते अखिलम मदूरम तुमारी जो वेणू है, मुर्ली, मुर्ली कैसी है तुमारी, मदूर, तो तुमारी मुर्ली भी मदूर होनी चाहिए, जैसे बाप की मुर्ली मदूर है, पैसे, तुमारी मुर्ली भी कैसी होनी चाहिए, मदूर, अर्थात, हर ब्राह्मन आत्मा या मास्टर मुर्ली धर है, हम तुम्हारे चरन रज तुम्हारे चरनों से रज जूड रही है वो भी कैसी हो मधूर अर्था तुम जहां जाओ वो भूमी पावन हो जाए जहां कदम रखो वो भूमी पवित्र हो जाए ब्रामन के पैर जहां जहां पड़ेंगे वहां कल्यान हो भावना से ही जाना है कि जहा मैं कदम रखूंगा वहाँ क्या हो जाएगा अलोगी कातिश बाजी रेनू तुम्हारे कदमों से उठनी हुई रजकन मधूर, रामायन में दिखाया है शीला बनी बैठी है, अहिल्या राम जी क्या करते है पहर लगाते हैं क्या टकराते है कुछ भी नहीं करते कोई कोई कथाकार कहते है केवल चरणों की धूली उड़ी और वहाँ लगी, लगाना तो बहुत बात की बात है चरण रज चाहती क्रिपा करो रगुबीर ये रगुबीर विश्वमित्र कहते हैं क्रिपा करो चरण रज चाहती बस तुमारे चरणों की धूली तो पत्थर क्या बन जाए चैतन्या पत्थर बुद्धी क्या बन जाए पारस बुद्धी कल की मुर्ली में कहा है बाबा ने पारस नात पारस बन जाती है आत्मा तो तुमारे चरणों की रज कैसी हो मदोर अर्थात पवित्र आतमाओं को पवित्र बनाने वाली पाणी मधुरो तुमारे जो हाथ है वो भी मधुर अर्थात इन हाथों से कोई अपवित्र कर्म ना हो ये हाथों से कोई पाप कर्म ना हो ये हाथ हमेशा पुन्य कर्म ही करे शरीर के विरुद्ध भी इंसा ना हो इस शरीर से विकार में स्वैम को डालने के निमित तो ये हाथ ना बने इन हाथों को भी पवित्र करना है पवित्र कैसे होंगे हाथ? नहीं, अभी यहाँ बैठे बैठे कुछ-कुछ लोग कर रहे है मुरली लिखना, पॉइंट्स लिखना, क्लास लिखना, ये सबसे बेस्ट है हाथों को पवित्र करने के लिए सबसे उत्तम साधन क्या है? मुरली लिखना, स्वमान लिखना, बोजन परोसना, वो भी हो गया हाथ से जो भी टोली थे ना योग-युक्त हाथ मिलाना, अपने वाइब्रेशन्स दूसरों को देना हाथों में एनर्जी हो, हीलिंग एनर्जी, प्यूर एनर्जी भगवान के हाथ पकड़ के रहना, तो किसी के पैर पकड़ने की जरूत नहीं पड़ेगी फल, देना, बस देना अर्थात पुन्य, लेना अर्थात, नीट्रल, कुछ नहीं, कुछ नहीं मिलता है देते रहना, देते रहना, हरन कर लेना दुखो को, तो पाणी मधुरो, तुमारे हाथ कैसे हो, मधुर अर्थात, इन हाथों से मधुरता के कर्म हो, पादो मधुरो, तुमारे पैर, कैसे हो, मधुर, अर्थात पैर, ऐसी जगा लेके नहीं जाना है, जहां अपवित्रता है ऐसे जगा रखना है पैरो को जहां पर अपवित्र रता है जहां impurity है वहां लेकिन यह जाना है ऐसी संसार की जगः जहां पवित्र रता है मात्मा गांधी जी ने अपने जीवन कहानी में लिखा है कैसे वो बज गया है और कैसे भगवान का शुक्र मनाया वो उनका वो मित्र जो बहुत शक्तिशाली था और उसके साथ विदेश की घटना यह तो भारत में विदेश में भी ऐसा ही वो दिखाया है वो कैसे गय और वो वेश यह वहाँ बैठी थी और एकदम से उनको पसी ना आ गया और वो निकल के वहाँ से आ गए और फिर कहा कि हे राम निर्बल के बल राम उसी ने मुझे बचाया वर्मन किया है पूरा अपनी जीवन कहानी में तो अपवित्र स्थान अपवित्र जगा ऐसे स्थान पर जाना ही नहीं है और स्थान को इंगलिश में कहते है साइट एसा है टी इ एक है स्थूल स्थान एक है इंटरनेट का स्थान वेब साइट वो भी स्थान ही है एक है स्थूल और एक है ये बरतमान वाला इसको भी साइट ही कहते है तो पादो मदूरा, अपने पैर को उस तरफ ले जाना मतलब कब्र में डालना, पैर इधर मोबाईल में, मदूरा अधिपते, फिर नित्यम मदूरा, तुम जो नित्य करते हो, कौन सा नित्य करते हो, ग्यान डान्स, तुमारा ग्यान डान्स जब होगा, तो ही वो मदूर होगा, संसार का डान्स होगा, तो डेंजर डान्स होगा, इसके लिए, डान्स करो, करते हैं केस्टीवल्स पर, ब्राह्मन, पर कभी ऐसे डान्स करते हैं, कि उसमें अलोकिकता, जरा भी नजर नहीं आती, विदेशियों के डांस देखा कितनी अलोकिकता वो रशियन कलते कल्चर प्रोग्राम करते उनके कल्चर प्रोग्राम और हमारे कल्चर प्रोग्राम मदुवन की भूमी पर चांस की बात नहीं है यहां हम बात कर रहे है वो भाव की, अलो किकता की, दिव्यता की, दिव्यता होती है बहुत ज़्यदा, हमारे थोड़े ज़्यदा ही modern, aggressive, ज़्यदा बढ़ जाती है, पर वो देखा है न, रुशियन बेनों के डांस जो होते हैं, कितनी रॉयल्टी होती है, कितनी अलो किकता होती है, ड्रेस कैसे होत है, हमारे ड्रेसे बदलते रहते हैं, अज अलग-अलग प्रकार की होते हैं, कभी कुछ है तो कभी कुछ, angelic होता है उनका, तो नृत्यम मधुरम, तुमारा नित्य भी करने वाले कोई है इदर, stage पर, करते हैं न, करने आए चोटी-चोटी, या भाई भी करते हैं कोई- उसमें लोकिकता ना हो, श्वेश-भूशा भी यो, वो मरियादा युक्त हो, अगर ड्रेस करना है सारे ब्रामनों के सामने, इतने सारे भाई बेटे हैं, किस तरह का ड्रेस पेन रहे हैं, चाहे कोई भी प्रोग्राम हो, चाहे मदुबन, चाहे सेवा किंद्र, ड्रेस अलो किको, नृत्य अलो किको, वो देखने के बाद किसी की बुद्धी चलाय मनना हो, वो देखने के बाद किसी में काम का भावत बनना हो, वो देखे तो उनको लगे फरिष्टे डांस कर रहे हैं, तो ही वो अलो किक डांस है, नहीं तो पाप के खाते में जा रहा है वो भी, इत तुम्हारी मित्रता कैसी है बहुत मदूर और संसार में सबसे अच्छी मित्रता किसकी है भगवान की और उस से अधिक मदूर मित्रता होई ना तो इस अर्थात हमारे जिनकी हमसे मित्रता है वो हमारी मैत्री भी पवित्र मैत्री हो उस मैत्री में देह देहभान ना हो जितने हमारे मित्र है उसमें लोकिकता ना हो हमारी जो फ्रेंड से उसमें लोकिकता ना हो करिरं मदूरं तलरं मदूरं हररं मदूरं रमरं मदूरं वमितं मदूरं समितं मदूरं मदूरागी पते रखिलं मदूरं मदुरा विपते रखे लं मदुरा कुंचा मदुरा माला मदुरा यहुना मदुरा विचे मदुरा सलिलं मदुरं कमलं मदुरं मदुरा विपते रखे लं मदुरं मदुरा विपते रखे लं मदुरं कुपिरी मदुरा निला मदुरा यूखं मदुरं मूखं मदुरं इश्टम मदुरं मदुरा निकतेर किलं मदुरं मदुरा निकतेर किलं मदुरं कुपा मदुरा का हो मदुरा याश्दीर मदुरा रूश्दीर मदुरा दरितम मदुरा पनितम मदुरा मदुरा गीतं मदूरं पीतं मदूरं भुक्तं मदूरं सुब्तं मदूरं रूपं मदूरं तिलकं मदूरं मदूरादी पते रखिलं मदूरं तुम जो गीत गाते हो वो मदो रहे क्योंकि तुम्हारे गीत कौन से है परमात्मो प्रेम के परमात्मय याद के तुम्हारे मुख से विकारी गीत कभी निकल नहीं सकते दुख के गीत नहीं निकल से हाई ऐसा क्यू वैसा क्यू मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ संड़े की मुर्ली कल की विदेशियों से मुलाकात पार्टियों से मुलाकात बाबा ने कहा ये सब क्यों आ रहा है ऐसा क्यों क्या क्यों कैसे माया क्यों आई मेरे पास ही क्यों आई सोचो नहीं फुल स्टॉप ये कि तुम नहीं गा सकते गीतम मदूरम, पीतम मदूरम तुम जो पीते हो वो भी मदूरे क्या पीते हम अम्रित, ग्यान का अम्रित विश काहे को खाए बीजविश में विश भी पी लेते अम्रित पीना है परमात्म प्रेम काम बृत क्यान काम बृत भुक्तम मदुरम सुप्तम मदुरम तुम जो खाते हो भुक्तम वो भी मदुर सुप्तम तुमारा सोना भी मदुर हमको सोता हुए कोई देखे तो क्या लगे उसको कोई योगी सो रहा है और कोई-कोई तो ऐसा सोते है आड़ा तेड़ा किदर से सोते है और किदर से उठते है पता ही नहीं चलता है पूरा परिक्रमा कर लेते है हम उठे तो बिस्तर वैसा ही हो जैसा सोने के पहले था योगियो जैसे नींदो देखने वाले को लगे कोई फरिष्टा योगी सो रहा है स्मित मुस्कान वैसे हमारे हाथ में नहीं होता है परन्तु योगी सा सोना और हमारी सोने के वज़े से किसी को डिस्टर्ब ना हो जो भी फिर भी खाना मदूर भुक्तम मदूरम जहां भोजन सही में थे वहां मदूरता है जहां भोजन अन्यंत्रित है वहां मदूरता नहीं है वहां रोग है बिमारी आए और योगी अगर बार बार बिमार पढ़ते रहे तो लोग कहेंगे तुम योगी और बार बार फिर भी बिमार पढ़ते उससे तो अच्छा हम रहे, बोगी सब खाते हैं, सब कुछ करते हैं, बाहर का भी खाते हैं रिस्टोरिंड में जाते हैं और कभी बिमार भी नहीं पढ़ते हैं ऐसा ही ताना हमको किसी ने दे दिया तो तुम लोग अपना खाते हो अपने हाथ का बनाते हो और बार बार बिमार बढ़ते रहते हो और हमको हॉस्पिटल लेके जाने वाले वो ही है जो सब तरफ का खाते है तो फिर क्या रही है हमारी हम अपने आपके बचाव के लिए कुछ नहीं कह सकेंगे तो योगी अर्थात खाना मदूर, सोना मदूर, रूपम मदूर, तिलकम मदूर तुमारा रूप भी मदूर क्योंकि ये रूहानी परसनलिटी है तिलक भी मदूर है, स्वमान का तिलक निरंति लगा हुआ है स्वमान तुम अभी स्वमान में रहते तो तुमारा यादगार रूप में उदर गाया जाएगा परमाद मद्रिष्टी तुम पर पड़ी है संड़ी की मुटली तुमारा यादगार गाया जाएगा उदर करणम मदुरं तरणम मदुरं मतलब तुम्हारा जो कुछ करना है, तुम्हारे हर कर्म मदूरो, अर्धाच्रीमत अनुसारो, तरणम, तुम्हारा टैरना भी मदूर, हरनम मदूर, तुम्हारा हरन करना भी मदूर, तुम्हारा स्मरनम मदूर, वमितम मदूर, शमितम मदूर, तुम्हारा बोलना और तुम् तुम जो गुंजन करते हो, गुंगुनाते हो, एक है गाना, एक है बोलना, एक है गुंगुनाना, तुमारा गुंगुनाना भी कैसा है? इरिटेटिंग नहीं है, ने तो हम गुंगुना आ रहा है और दूसरों को डिस्टर्बंस हो रहा है, आज काल योग में लोग कान में वो डालते हैं, इयरफोन, कॉमेंटर सुनते हैं, या क्लास सुनते हैं, योग के समय, और वो क्लास की आवाज पूरे हॉल में गुंज रही मतलब क्लास और डिस्टर्ब सारे योग करने वाले हो रहे हैं, उसकी वज़े से, तो गुंजा मदूरा, माला मदूरा तुमने जो माला पहन के रखी है, कौन सी माला पहन नहीं है हमने, बहुत सारी माला है हमारी तो, मालाओं की लिस्ट हो सकती है, हमने कौन कौन सी माला है एक बार क्लास भी होई थी, गारलेंड, पूरी एक अव्यक्त वाणी थी, तब यहां पर चर्चा की थी, लंबी माला की लिस्ट है, जो हो सकती है, यमुना मधुरा, ये नदिया है, नदी जिसमें खेल रहा है श्री कृष्णा, वो नदी भी मधुर है, वीची मधुरा, हम जहां रहते हैं, जिस घर में रहते हैं, जिस थान पर रहते हैं, जो कुछ हमारे इर्द गिर्द है, सब कुछ मधुरो, अर्थात कमरा कैसा है, अचानक कोई आ जाए कमरे में, जूते कहां रखे हुए है, अलमारी कैसी है, चीजे कहां रखी हुई है, तब अस्त व्यस्त तो पड़ा हुआ है या ठीक ठाक है अपनी जगह पर कोई चीज दूढने लगे तो पता ही नहीं चलता है पूरा कमरा दूढना पड़ता है एक चीज के लिए क्योंकि कहां रखी है वो ही पता नहीं तो मदूर नहीं हुआ ना गोपी मदूरा अर्थात कृष्ण जिन गोपियों के साथ के रहे वो गोपिया भी मदूरे लीला मदूरा जो लीला कर रहा है वो भी मदूरे युक्तम मदूरम मुक्तम मदूरम जब गोपियों के साथ युक्त है तब मदूरे जब उनसे मुक्त है अर्थात अलग है तब भी मदूरे वो मिस नहीं कर रहा है उनको सब के साथ है प्यारा और तुरंत न्यारा उसकी आंतरिक स्थिति में फरक नहीं है छोड़के जब जाना जा गया तो ऐसा गया कृष्ण दिखाया है गोकुल से बात में कभी भी किसी गोपी से नहीं मिला नहीं कभी किसी को याद किया जब उनके साथ था तब वो पाठ था आगे बड़ा दूसरा पाठ चलू गया और आगे बड़ा तीसरा पाठ चलू गया युद्ध का इधर कंसका मत्हुरा दवारिका गोकुल तीनो जगा तीना अलग-लग पार्ट यहां का पार्ट पूरा हूँ अब यहां पहुँचे अब यहां आने के बाद सुदामा सांधी पानी के आशरम में कृष्ण से कहता है क्रिश्ण मैंने आप तुम्हारी बासुरी कपसे नहीं सुनी परिस्षितियों को स्विकार कर लेना कि तब वो पाट था ये पाट है उसको मिस करते रहना वो पुराने दिन कब आएंगे तब मेरा कितना अच्छा पुरशाद चालू था आप क्यों नहीं हो रहा है तब वो दिन बहुत अच्छे थे वो अलग चीज है बच्पन के तिन पुलाना परन्तु दुखी हो रहे पास्ट में, अतीत में, माजी में जी रहे मुस्तक्बिल सामने खड़ा है फ्यूचर की कोई उसको नहीं देख रहे हैं केवल पीछे, अतीत में जीना लाशे ढोड़ो के चल रहे है शंकर जी जैसा, पारवती की लाश को छे मेना गुमते फिर रहे यहां पर भी गुम रहे है तो वो थोड़ा पहले है उसमें तो वो पाठ पूरा हो गया तो युक्तम मदूरम और मुक्तम मदूरम जब साथ में है तब भी मदूर, जब साथ में नहीं है तब भी मदूर, मदूरा दृष्टम मदूरम, शिष्टम मदूरम तुमारी दृष्टी भी मदूर है और तुमारी शिष्टता तुमारा disciplined life भी मदूर है वो दिखाया है कृष्ण की सोला हजार रानिया और एक प्रसंग ऐसा आया कि वो किसी को भेजता है उदर मदूरा, गोकुल में और कहता है कि नदी से कहना अगर कृष्ण ब्रह्मचारी है तो हे जबूना मुझे रहा देना वो कहता है तुम और ब्रह्मचारी तो सोला हजार रानिया, एक सो आठ ब्रह्मचारी कहां से हुए तो वो व्यक्ति जाता है और वो यमुना से कहता है अगर कृष्ण ब्रह्मचारी है तो मुझे रहा देना यमुना रहा दे देती वो सब के बीच में है पर अन्तु डिटैच्ट है इसका उल्टा अर्थन ही लेना पर तृष्टी मदूरा गोपा मदूरा गावो मदूरा तुमारा जो गोप है पहले कहां गोपी अभी बोई बॉइफरेंड गल्फरेंड गोपा मदूरा गावो मदूरा तुमारा गाना भी मदूर यश्टी मदूरा यश्टी अर्था तुमारी जो छड़ी है गावो अर्था गाय गोपा मदूरा और तुमारी जो गाय है वो भी मदूर यश्टी मदूरा यश्टी अर्था जिस छड़ी से तुम उनको हाकते हो वो भी मदूर स्रिष्टी मदूरा जो स्रिष्टी तुमारी है वो भी मदूर मतलब तुम जो विनाश करते हो सम्हार करते हो और उसका जो फल है उस विनाश का जो फल है वो भी मदुर है भगवान इस अंसार का विनाश करने आता है और उसका जो फल होगा सत्यूब वो भी मदुर अखिलम मदुरम ऐसे ये आठ है आठ श्लोक क्योंकि वो आदम खुदा के जैसे है उसने कर्म ही ऐसे स्रेष्ट किये है कि अंतिम जनम में भी ब्रह्मा का इधर कितना गायन हुआ क्योंकि ये जनम किसकी महिमा है ये ब्रह्मा की महिमा है ऐसी महिमा क्यों ही भक्ति मार्ग में इतना उसको मधुरादी पती बना दिया भक्तों ने द्वापर से क्यों कि ब्रह्मा ने अभी कर्मा ऐसे किये इसलिए तो वो आत्मा इतनी स्रेश्ट नंबर वन जाकर बनी सत्यूग में तो हमें भी क्या करना है ऐसी मधुरता अपने जीवन में लाना ये मधुरता की संस्कृती निर्मान करनी है ये नई संस्कृती है कौन सी संस्कृती है मधुरता की संस्कृती है जो मधुसुदन का नाम बाला करने वाली है बाबा के कुछ महवाक्य है 25 डिसमबर की मुली 85 सभी विशेश Christmas day मनाने आये हो न बाब दादा किस्मिस डे कहते है किस्मिस डे अर्थात मदूरता का दिन सदा मीठा बनने का दिन मीठा ही ज़्यादा खाते और खिलाते है मुख मीठा तो थोड़े समय के लिए होता है लेकिन स्वैम ही मीठे बन जाए तो सदा ही मुख से मधूर बोल बोले जैसे मीठा खाना और खिलाने से खुश होते हो, ऐसे मधूर बोल स्वेम को भी खुश करता, तो इससे सदा सर्व को मुख मीठा करते रहो. सदा मीठी द्रिष्टी मीठे बोल मीठे कर्म यह किस मिस डे मनाया है मनाना अर्थात बनना किसी को भी दो गड़ी मीठी द्रिष्टी दे दो मीठे बोल बोलो तो उस आत्मा को सदा के लिए भरपूर करतो इन दो घड़ी की मीठी दृष्टी बोल उस आत्मा की सृष्टी बतल दे यहाद दो मधूर बोल सदा के लिए बदलने के निमित बन जाएंगे मधूरता ऐसी विशेश धारना है जो कड़वी धरनी को भी मधूर बना देती है इन भी सभी को बदलने का अधार बाप के दो मधूर बोल थे न, मीठे बच्चे तुम मीठी शुद्धा आत्मा हो, यह दो मधूर बोलने बदल दिया न, मीठी दृष्टी ने बदल दिया ऐसी ही मदूरता द्वारा औरों को भी मदूर बनाओ यह मुख मीठा करो समझा समझा सदा इस सवगातों से अपनी जोली भरपूर कर ली सदा मदूरता की सवगात को साथ रखना इसी से सदा मीठा रहना और मीठा बनना ओम शंति मदूर भदनम मदूर्म मदूरावी पती रख रिपएं मदूरावी पती रख रेक मदूरह मदूरावी